दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube चैनल the honest में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम नागालैंड के 10 सबसे फेमस टेम्पल्स के बारे में जानेंगे। दोस्तों, हमारी लिस्ट में जो सबसे पहला है वो है Kohima War Cemetery. दोस्तों, Kohima War Cemetery हालांकि ये एक मंदिर नहीं है, लेकिन ये कोहिमा में एक महत्वपूर्ण स्थल है। ये द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान शहीद हुए सैनिकों की याद दिलाता है। दोस्तों, फिर उसके बाद नेक्स्ट है Kohima Cathedral. दोस्तों, ये क्षेत्र के सबसे बड़े चर्चों में से एक है जो राज्य की राजधानी कोहिमा में स्थित है। ये अपने शांत वातावरण के लिए जाना जाता है। दोस्तों, फिर उसके बाद नेक्स्ट है कचारी खांदाहर। दोस्तों, दीमापुर में स्थित ये खांदाहर कचारी साम्राज्य द्वारा निर्मित एक प्राचीन मंदिर परिसर की अवशेष है। इस स्थल में जटिल नक्काशीदार पत्थर के खंभे हैं। दोस्तों, फिर उसके बाद है Rongmei Baptist चर्च। दोस्तों, सेनापति शहर में स्थित ये चर्च रोंगमी नागा समुदाय के लिए महत्वपूर्ण है और स्थानीय उपासकों के लिए आध्यात्मिक केंद्र के रूप में कार्य करता है। दोस्तों, फिर उसके बाद नेक्स्ट है Christ Church. दोस्तों, दीमापुर में ईसाइयों के लिए एक महत्वपूर्ण पूजा स्थल इस चर्च में एक शांत वातावरण है और ये विभिन्न धार्मिक सेवाओं के साथ स्थानीय समुदाय की सेवा करता है। दोस्तों, फिर उसके बाद नेक्स्ट है Nagaland Baptist Church Council. दोस्तों, कोहिमा में स्थित ये चर्च नागालैंड में एक प्रमुख धार्मिक स्थान है जो राज्य भर में विभिन्न बैप्टिस्ट चर्चों का सम्मान करता है। दोस्तों, फिर उसके बाद नेक्स्ट है Kuki Christian Church. दोस्तों, Kuki Christian Church छोदा चांदापुर में ये चर्च कुकी समुदाय के लिए महत्वपूर्ण है और इसमें स्थानीय परंपराओं को प्रतिबिंबित कराने वाले अनूठी स्थापत्य शैली है। दोस्तों, फिर उसके बाद नेक्स्ट है श्री गणेश मंदिर। दोस्तों, श्री गणेश मंदिर हालांकि भारत के अन्य हिस्सों के मंदिरों जितना प्रमुख नहीं है, दीमापुर का ये मंदिर भगवान गणेश को समर्पित है और स्थानीय भक्तों के लिए पूजा का केंद्र है। दोस्तों, फिर उसके बाद नेक्स्ट है Sri Ram Mandir. दोस्तों, दीमापुर में स्थित ये मंदिर भगवान राम को समर्पित है और अपने शांतिपूर्ण वातावरण और धार्मिक गतिविधियों के लिए जाना जाता है। दोस्तों, फिर उसके बाद नेक्स्ट है Baptist Church Mon. दोस्तों, मोन जिले का ये चर्च स्थानीय बैप्टिस्ट समुदाय के लिए महत्वपूर्ण है और धार्मिक और सामुदायिक गतिविधियों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दोस्तों, ये थे नागालैंड के 10 फेमस टेम्पल्स। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और भी ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching this video.